हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। वृंदावन में बांके बिहारी जी का भव्य मंदिर है। इस मंदिर में बिहारी जी काले रंग की एक प्रतिमा है। इस प्रतिमा के विषय में मान्यता है, इस प्रतिमा में साक्षात भगवान श्री कृष्ण और राधा जी समाई हुई हैं। इसीलिए इनके दर्शन मात्र से राधा कृष्ण जी के दर्शन का फल हमें मिल जाता है। इस प्रतिमा के प्रकट होने की कथा और लीला भी बड़ी ही रोचक है। इसीलिए हर साल मार्गशीर्ष मास की पंचमी को बांके बिहारी मंदिर में बांके बिहारी जी का प्रकट उत्सव मनाया जाता है। इस साल यह तिथि 8 दिसंबर 2021 को बांके बिहारी जी की पंचमी मनाई जाएगी, जिसमें साक्षात बांके बिहारी जी प्रकट हुए थे। बांके बिहारी जी के प्रकट होने की कथा भी बड़ी ही रोचक और अद्भुत है। संगीत सम्राट तानसेन के गुरु स्वामी हरिदास जी भगवान श्री कृष्ण जी के अन्यन भक्त थे। उन्होंने अपने संगीत से भगवान जी को हर रोज रिझाया करते थे। वह केवल भगवान जी के लिए ही संगीत गाया करते थे। भगवान जी की भक्ति में डूबकर हरिदास जी जब भी गाने बैठते, प्रभु में लीन हो जाते थे। उनकी भक्ति और गायन से रीझ कर भगवान श्री कृष्ण जी उनके सामने आ जाते। हरिदास जी मंत्र मुग्ध होकर भगवान जी को दुलार करते थे। एक दिन उनके एक शिष्य ने कहा, आप अकेले ही भगवान जी के दर्शन करते हो, श्री कृष्ण जी का दुलार करते हो, हमें भी सांवरे सलोने के दर्शन कराइए। तब हरिदास जी भगवान श्री कृष्ण जी की भक्ति में डूबकर भजन गाने लगे। राधा कृष्ण जी की युगल जोड़ी प्रकट हुई। अचानक हरिदास जी के स्वर में बदलाव आ गया और वो बोले, भाई री सहज जोरी प्रकट भई, जुगर की गोर श्याम, धन दामनी जैसे प्रथम है होती, अब हूँ आगे हूँ रही, है ना टेरी है तैसी, अंग अंग की उजकाई, सुघराई चतुराई सुंदरता ऐसी। श्री हरिदास जी के स्वामी श्याम पुंज बिहारी सम वैसे के वैसे। भगवान श्री कृष्ण और राधा हरिदास जी के पास रहने की इच्छा प्रकट करते हैं। तब हरिदास जी ने कृष्ण जी से कहा, प्रभु मैं तो संत हूँ, आपको तो मैं लंगोट पहनाकर भी रख लूँगा, लेकिन माता को नित्य आभूषण कहाँ से लाकर दूंगा? भक्त की बात सुनकर भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराए और राधा कृष्ण की युगल जोड़ी एकाकार होकर एक विग्रह के रूप में प्रकट हुई। श्री हरिदास जी ने इस विग्रह को बांके बिहारी जी का नाम दिया।
बांके बिहारी मंदिर में इसी विग्रह के दर्शन सभी भक्त करते हैं। बांके बिहारी जी के विग्रह में राधा कृष्ण ओ दोनों ही समाये हुए हैं। जो भी श्री कृष्ण जी के इस विग्रह के दर्शन करता है, उनकी सभी मन की इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं। भगवान श्री कृष्ण अपने भक्तों के सभी कष्ट दूर करते हैं। तो इस प्रकार मित्रों, भगवान बांके बिहारी जी के मंदिर के दर्शन के लिए हमेशा ही भक्तों की भीड़ बनी रहती है। तो आइए अब हम आपको बताते हैं बांके बिहारी जी के मंदिर में पर्दा क्यों किया जाता है। पहले समय में बांके बिहारी जी के मंदिर में ऐसे पर्दा नहीं किया जाता था जैसे कि आजकल किया जाता है, क्योंकि बांके बिहारी जी के जो भी भक्त उन्हें एक टक देखता था, बिहारी जी उनके प्रेम के वशीभूत होकर उसी भक्त के साथ ही मंदिर से बाहर चले जाया करते थे। तब गोस्वामियों जी ने यह निर्णय लिया कि बांके बिहारी जी की नज़रें किसी भक्त से ना मिल पाएं, इसीलिए उनके मंदिर में बार-बार पर्दे को लगाया जाता है, आगे पीछे किया जाता है। तो मित्रों, हमारी तरफ से आप सभी को बांके बिहारी जी के प्रगट दिवस की हार्दिक बधाई। अगर आपको बांके बिहारी जी की यह जानकारी और कथा अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में जय बांके बिहारी जी अवश्य लिखें।